नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। सबसे पहले तो आपको और आपके पूरे परिवार को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। bsc final year exam 2022 में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ हमने स्टार्ट कर रखी हैं, इसमें हमने पेपर फर्स्ट क्वांटम मैकेनिक्स की फर्स्ट यूनिट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं। इसके बाद हम आज पेपर थर्ड electronics, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर आपका electronics and solid state devices, इसके यूनिट फर्स्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करने वाले हैं। तो ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं अपलोड कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट क्वेश्चन जो है वो यहीं से आने वाले हैं, क्योंकि पिछले वर्ष भी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे, उससे पीछे वाले वर्ष भी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे। तो अभी तक तो जो हमने बताए ऑलमोस्ट 90% पेपर जो है उसमें से ज़रूर आया है। उम्मीद करते हैं कि आगे भी ये प्रश्न जो हम बताएंगे वो ज़रूर आएंगे। इसके अलावा आप अपने अकॉर्डिंग अगर और बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं, तो आप पर निर्भर है। जितना आप पढ़ेंगे वो आपके हमेशा काम आएगा। और अगर आप सिलेक्टेड पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ से जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ वो आप पढ़ सकते हैं। आगे हम कोशिश करेंगे कि, अ, अदर सब्जेक्ट के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन provide करवाने की, अगर हो सके तो, वरना physics के तो हम कर ही रहे हैं। अभी मैं यहाँ पर आपको, अ, यूनिट वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ। जैसे ही टाइम टेबल जारी हो जाएगा, एग्जाम नज़दीक आ जाएंगे, तो मैं आपको एक पूरा पेपर एक साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, जिनको आप अच्छे तरीके से एक दिन पहले या दो दिन पहले पढ़ करके अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम शुरू करते हैं और आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सभी क्लासेस के इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पर अपलोड होने वाले हैं और आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आपको pdf notes Telegram पर प्राप्त हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं BSc part third exam 2022, paper physics, आपका पेपर थर्ड है physics का, electronics and solid state devices. अब इसमें सेक्शन ए की हम बात करें तो सेक्शन ए के अंदर सबसे पहला क्वेश्चन रहेगा, what is Kirchhoff current law and voltage law. देखिए, अभी तक किरचॉफ लॉ जो है वो काफ़ी बार आ चुका है और कभी किरचॉफ का जो धारा का नियम है, करंट लॉ है, वो पूछ लेते हैं, कभी वोल्टेज वाला पूछ लेते हैं। तो मेरा ये कहना है कि आप इन दोनों को अच्छे तरीके से याद करें, क्योंकि ये तो आपने 12th में पढ़ लिया है, तो ये इतना डिफिकल्ट तो है ही नहीं और ये आने की संभावनाएं भी ज़्यादा हैं। तो इसके बाद हम बात करें प्रश्न नंबर 2 की सेक्शन ए में, तो इसमें रैखिक प्रतिबाधा क्या होती है और द्विपार्श्विक प्रतिबाधा क्या होती है, इसको उदाहरण सहित समझाइए। यानी कि कौन-कौन से जो कंपोनेंट हैं या अवयव हैं वो आपको लीनियर, अ, प्रतिबाधा बताते हैं और कौन-कौन से जो हैं द्विपार्श्विक प्रतिबाधा बताते हैं। ये सभी हमने, अ, प्लेलिस्ट बना रखी है, टोटल नोट्स के अकॉर्डिंग सभी को समझाया हुआ है, आप जाके वीडियो देख सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल पर।
इसके बाद हम बात करें तो प्रश्न नंबर तीन इसके अंदर रहेगा कि शाखा और पास को परिपथ द्वारा समझाइए, यानी आपको सर्किट डायग्राम बना के बताना है कि यहाँ पर इसको तो हम शाखा कहते हैं, यहाँ पर ये शाखाएँ हैं और ये आपका पास है, पास यानी लूप जिसे कहते हैं, ये पास है। और किरचॉफ नियम जो है वो शाखा और पास के अंदर ही अप्लाई होते हैं, ये आपको पता ही है। Explain branch and loop with circuit diagram, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपकी बार, क्योंकि जो द्विपार्श्विक प्रतिबाधा है, किरचॉफ का वोल्टेज नियम है या करंट नियम है, ये तो दो तीन साल से रिपीट हो रहे हैं। तो अगर इनको छोड़ते हुए वो क्वेश्चन उठाएगा तो वो ब्रांच या फिर लूप से उठाएगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन और भी बनता है हमारे फर्स्ट यूनिट के अंदर, जो है परिचालन बिंदु प्रतिबाधा, इसको परिभाषित करना आपसे पूछा जाएगा, यानी कि डिफाइन ड्राइविंग पॉइंट इंपिडेंस क्या होती है, ड्राइविंग पॉइंट इंपिडेंस क्या होती है। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर electronics की स्टार्टिंग की दो यूनिट तो बिल्कुल कंप्लीट हैं, टॉपिक टू टॉपिक दे रखी हैं नोट्स के साथ, और इसके आगे के भी जो यूनिट हैं, जैसे ट्रांजिस्टर की थर्ड यूनिट है, एम्पलीफायर की है, इनके भी काफ़ी वीडियो जो हैं अपलोड हैं, तो उनको भी आप देख सकते हैं। क्वांटम की चार यूनिट है वो अपलोड की हुई हैं बिल्कुल नोट्स के साथ, पांचवी भी हम जल्दी अपलोड करेंगे। और न्यूक्लियर की और सॉलिड के भी कुछ इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं या यूनिट है वो भी अपलोड कर रखे हैं। तो ये चार पर्सन जो हैं सेक्शन ए के लिए आप इस यूनिट से अच्छे तरीके से तैयार करें, सिर्फ डेफिनेशन टाइप आपको इसमें पढ़नी है। अब हम बात करें सेक्शन बी में, तो सेक्शन बी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल्स भी आते हैं और तीन नंबर के क्वेश्चन इसके अंदर आते हैं। तो अभी तक पिछले दो तीन सालों से अध्यारोपण प्रमेय जो है वो नहीं आई है, और अध्यारोपण प्रमेय इतनी ज़्यादा लेंथी भी नहीं है कि ये पाँच नंबर में आ सके, बाकी देने को दे सकते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ये तीन नंबर में अब की बार आने की इसकी संभावनाएं बनती हैं। अध्यारोपण प्रमेय सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का स्टेटमेंट लिख के इसको प्रूफ करना आपको पूछा जाएगा। Write the statement of superposition theorem and prove that, ये यहाँ पर आ सकती हैं, तो इसको आप अब की बार अच्छे तरीके से तैयार कर लें। इसके अलावा जो दो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रमेय हैं वो आपकी थेवेनिन और नॉर्टन है, उसकी भी हम चर्चा करेंगे। दो नंबर क्वेश्चन जो हर बार रिपीट ही होता है और इसके अलावा फर्स्ट यूनिट में बनते ही नहीं है, टी और पाई नेटवर्क को समझाइए कि टी और पाई नेटवर्क क्या है, और ऐसा भी पूछा जा सकता है कि इनका आपस में ट्रांसफॉर्मेशन किस प्रकार से किया जाता है, इसका आपस में रूपांतरण कैसे होता है। तो सेक्शन बी के अंदर हम बात कर रहे हैं तो इसमें नॉर्टन प्रमेय जो है वो पिछली बार 2021 एग्जाम के अंदर सेक्शन सी में पूछी गई थी, उसको प्रूफ करना और उसको सिद्ध करना पाँच नंबर क्वेश्चन के लिए, और थेवेनिन प्रमेय पे सेक्शन बी में न्यूमेरिकल पूछा गया था।
अब की बार संभावना ये बनती है कि नॉर्टन प्रमेय पे आपको न्यूमेरिकल पूछा जाए और सेक्शन सी के अंदर या तो अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय या फिर थेवेनिन प्रमेय को प्रूफ करना आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया नॉर्टन प्रमेय का उपयोग करते हुए। देखिए अब ये न्यूमेरिकल अगर आपको करना है तो आपको नॉर्टन थ्योरम अच्छे तरीके से कंप्लीट याद भी करनी पड़ेगी, तभी आप इसका इक्विवेलेंट डायग्राम बना पाएंगे। और ये इक्विवेलेंट डायग्राम तुल्य परिपथ कैसे बनाते हैं ये सारा हमने प्लेलिस्ट के अंदर आप देख सकते हैं, वीडियो लेक्चर बना रखे हैं, सारे एग्जाम्पल बता रखे हैं, आप वहाँ से जाके इसको सीख सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट यूनिट के अंदर ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो आप छोड़ सकें। यानी तीन चार प्रमेय हैं इंपॉर्टेंट और कुछ डेफिनेशन है वही हर बार आती हैं और उनको अच्छे से आप पढ़ के फर्स्ट यूनिट को बिल्कुल कंप्लीट तैयार कर सकते हैं। Using Norton theorem determine the current in the load R L and draw Norton equivalent of the circuit. यहाँ पर आर एल जो है वो मल्टीप्लाई में नहीं है, यहाँ पर थोड़ा टाइपिंग ऐसे ही हुआ इसका, आर एल इस प्रकार से लोड रेजिस्टेंस है इसका मतलब। तो ये आपके पास इस तरीके से एक डायग्राम दे दिया जाएगा, उसका तुल्य परिपथ आपको बनाना होगा प्रमेय का उपयोग करते हुए। इसके बाद हम बात करें सेक्शन बी के अंदर, तो थेवेनिन प्रमेय की संभावनाएं जो हैं इस बार ज़्यादा बढ़ रही हैं। थेवेनिन प्रमेय का कथन लिख के इसको सिद्ध करना, और देखिए वैसे ये प्रमेय जो हैं वो आपको सेक्शन सी में भी पूछी जा सकती हैं, डायरेक्ट और बी सेक्शन के अंदर भी पूछी जा सकती हैं, क्योंकि आपके पास पॉइंट इतने ही हैं, टॉपिक इतने ही हैं, उनको बी में पूछ सकते हैं, सी में भी पूछ सकते हैं। लेकिन बी के अंदर पाई नेटवर्क, टी नेटवर्क और न्यूमेरिकल्स ज़्यादातर पूछे जाते हैं, कभी-कभी थ्योरम भी पूछ ली जाती हैं। तो जो भी हो आपको इनको तैयार करना है। अब हम बात करें सेक्शन सी में, तो सेक्शन सी में दो तीन साल से, पिछले साल से अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय जो है वो नहीं पूछी गई है। 2022 के अंदर मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम जो है उसकी संभावनाएं सी सेक्शन में ज़्यादा बढ़ रही हैं, तो इसको आप अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय का कथन लिख के इसको व्युत्पन्न करना और किसी जनित्र से लोड को अधिकतम शक्ति संचरण के लिए जो हम फॉर्मूला ड्राइव करते हैं वो फॉर्मूला आपको ड्राइव करना है। इन सभी क्वेश्चंस के जो सॉल्यूशन है वो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। Electronics circuit analysis unit first नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है electronics के अंदर, वहाँ पर आपको ये सभी टॉपिक्स जो हैं वो मिल जाएंगे, डेफिनेशन भी मिल जाएंगी और पूरा प्रूफ भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियोज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होंगी। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल को देखेगा वो सब्सक्राइब जरूर करेगा, क्योंकि यहाँ पर कोई किसी भी प्रकार का भ्रामक चीज़ें नहीं दी जाती हैं, बिल्कुल एक्यूरेट, सही और सटीक जानकारी यहाँ पर दी जाती हैं। वीडियो लेक्चर्स बिल्कुल कॉन्सेप्टुअल होते हैं और अच्छे तरीके से उनको समझाया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।